तो फ्रेंड्स कल तो मेरा वीडियो नहीं आ पाया था क्योंकि मैं थोड़ा व्यास्त थी अपने पर्सनल काम की वज़े से तो फ्रेंड्स आज मैं थोड़ा सा अपने गाडन का व्यू दिखाऊंगी और एक बहुत ही खुबसूरत विंटर प्लांट डाइन्थस जो है उसकी केयर टिप्स बताऊंगी और कौन-कौन से कलर्स मेरे पास है मैंने अपने गाडन में कौन-कौन से डाइन्थस के प्लांट एट किये हैं वो भी दिखाऊंगी तो उससे पहले friends मेरे garden के flower दिखाती हूँ कि कौन-कौन से flowers खिले हैं क्योंकि जो भी खुबसूरत flowers मेरे garden में खिलते हैं मैं आप लोग से जरूर से एर करती हूँ और हर कोई चाहता है कि अच्छे-च्छे flowers सुन्दर-सुन्दर flowers अब कोई देखें तो इसी वज़ा से friends में भी आप लोग से से एर करती हूँ और देखें मेरे गुलदाओदी में कितनी अच्छी flowering चल रही है अभी और मेरे पास गुलदाओदी के भी बहुत सारे colors हो गए हैं तो उन सबको मैं cutting से save करके रखूँगी next year के लिए और पिटूनिया देखें पिटूनिया में भी बहुत अच्छी flowering चल रही है और ये जो तीन प्लांट है गुलदाओदी के मैंने नए aid किये थे आप लोग से share भी किया था वाइट और डार्क पिंक और रानी कलर तो बहुत ही खुबसूरत देखें इन में कितनी अच्छी flowering हो रही है और ये मेरा पॉनसिटिया तो विंटर प्लांट है उन में अच्छी flowering हो रही है तो उसके लिए फ्रेंड समय फर्टिलाइजर भी देते रहना है ये डॉक फ्लावर क्योंकि समय समय पर यदि हम विंटर प्लांट को फर्टिलाइजर देते हैं तो उन में अच्छी flowering होती है और इस तरह से देखें मेरे यहां पर गुल्दाओदी के जितने भी वेराइटी सबको मैंने रखा है और डेहलिया के भी प्लांट मैंने यही परसिप्ट कर दिया है और ये मेरे टैरिस के दूसरे साइट का गाडन है ये देखें मेरा कटिंग से लगा हुआ हिबिसकस का प्लांट है और देखें इसमें कल साय देखी लेंगे और एक फ्लावर और आया है तो इसको आप लोगों ने बहुत पसंद किया था इसमें मेरे व्यू भी बहुत ज़्यादा आये हैं फ्रेंड्स उसके लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद और छोटी सी छोटी कटिंग आप विंटर में भी लगा सकते हैं मैंने भी अच्छे से उनकी ग्रोथ बढ़ जाएगी तो मैं आप लोग से जरूर से एर करूंगी तो कटिंग भी लगा सकते हैं विंटर में दिसंबर में भी कटिंग आप लगा कर देखिए और हम अगर गाडनर्स हैं फ्रेंड्स तो हमको कुछ न कुछ करते ही रहना चाहिए निरा साओधी के फ्लावर से देखिए कितना खुबसूरत दिख रहा है और यहां पर तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स क्योंकि पूरा बंचेज में फ्लावर साते हैं और कैनेंडूला देखिए इस बार मुझे बहुत अच्छी सीडलिंग में लेकर आई थी और बहुत ही अच्छे कलर्स मेरे को मिले हैं क्योंकि मैंने भी सोचा नहीं था कि मुझे इतने अच्छे कलर्स मिलेंगे कैनेंडूला के और भी मैं दिखाती हूं मेरे पास जूने फ्लावरिंग हुई है और देखिए इसमें कितनी कॉंटिटी में फ्लावरिंग चल रही ह और इसके flowers बिल्कुल बहुत ही light yellow color के हैं और बहुत ही खुबसूरत एक creamy color जैसा होता है उस type का yellow है friends और ये तो बिल्कुल dark yellow है बहुत ही खुबसूरत है ये वाला flower जो है और इसमें भी देखे कितनी कलिया है और कितने सारे flowers आये हैं तो canandula के plant भी जरूर अपने garden में आप ए रहा है और ये वाला देखिए friends ये orange color के इस तरह से दिखते हैं जब इनके कलिया होती है तो बिल्कुल dark maroon color के होते हैं और जब खिल जाते हैं तो इस तरह से दिखते हैं कितने खुबसूरत लग रहे हैं देखिए तो मेरे पास और ये बिल्कुल dark orange color का ये अच्छे से भी नहीं है ये कल खिलेगा और देखिए कितना खुबसूरत लग रहा है बीच में बिल्कुल maroon color का तो चलिए फिर बात करते हैं तो उससे पहले मैं दिखाती हूं मेरे पास कितने सारे प्लांट है और देखिए कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग हो रही है औ देखिए कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग हो रही है तो चलिए सबसे पहले इसकी मिट्टी के बारे में बात कर लेते हैं तो डैंधास की प्लांट के लिए फ्रेंड्स आप बिल्कुल वेल-ड्रेन मिट्टी बनाएं जिसमें एक भाग मिट्टी ले प्राइस हस्क यदि आपके पास कोको पीट है तो कोको पीट एक भाग सेंड वर्मी कमपोजड एक भाग नीम खली और फंगी साइड पाउडर और एपसम सॉल्ट इस तरह से आप इसकी मिट्टी तयार कीजिए और प्लांट को आप चाहें तो इसके बेबी प्लांट भी नर् आप जूट बोल रही हैं या जो भी तो फ्रेंड्स अलग अलग नर्सरी में अलग अलग रेट होते हैं कोई तो 20 रूपीस में भी मिल जाते हैं आप उसमें कोई कहेगा कि आपको 20 रूपीस में कैसे मिल गए तो ये तो नर्सरी वाले के उपर डिपेंड करता है कि कितने प प्लांट भी बहुत हेल्दी रहेगा तो फ्रेंट्स यह हो गए और आप इसे कौन-कौन से फर्टिलाइजर दे सकते हैं देखिए यह वाला कलर तो मुझे बहुत ही पसंद आया बिल्कुल वेलवेट की तरह है फ्रेंज डार्क कलर है एक दम और इसमें फर्टिलाइजर हम इस तरह से आप रात में भीगा दीजिए और पानी में भीगा दीजिए सर्सोखली नीमखली जितने भी मैंने बताया है और उसे तिन दिन तक आप ऐसी ही रहने दीजिए उसके बाद चौथे दिन आप इसको लिक्विट को वन टेन के रेशू में आप सभी प्लांट को दी तो इस तरह से इनको लिक्विट फर्टिलाइजर दीजिए और फ्रेंट्स जब इनके फ्लावर्स अच्छे से खिल जाते हैं तो इस पेंट फ्लावर आप हटा दीजिए जब फ्लावर सूख जाते हैं तो इनको आप कट करके हटा दीजिए जिससे की इनकी ब्रांच भी ब पिलर का ध्यान देते रहना है या फिर कोई भी इंसेक्ट अटैक होता है उसका भी आपको ध्यान देना है इंसेक्टिसाइड अपलाई करते रहना है तो आप लोगों ने तो देखा है मेरे गाडन में कितने जादा केटर पिलर हो गए थे और मैंने बहुत सारे हटाए भी और इंसेक्टिसाइड भी अपलाई किया है और बलेक कलर की छोटे-छोटे से कीडे भी हो जाते हैं तो आप इंसेक्टिसाइड अपलाई कीजिए मार्केट से जो भी आपको अच्छा लगता हो वो लाकर आप इंसेक्ट अटैक होता है तो इंसेक्टिसाइड अपलाई और एपसम सॉल्ट का इस्प्रे कीजिए और गमले में भी चाहें तो आप एपसम सॉल्ट एक चमच और NPK 1919 एक चमच डाल कर गुड़ाई कर सकते हैं जिससे की प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोध भी लेगा अगर्ण से आपके गार्ण में बहुत जादा प्लांट आप तयार कर सकें और मैंने तो एसा ही किया है और मैं हमेसा एसी ही करती हूं तो चलिए मेरे कटिंग तिखाती हूं तो देखें ये कटिंग मैनने अभी लग भग मुझे चार से 5 दिन हुआ है तो इनकी पत्तियां बिल्कुल फ्रेस है यह देखिए कितनी अच्छी है कुछ में तो नियू पत्तियां आने भी लगी है आपको दिख रहा होगा कैमरा में तो डैंठस की cutting आप चाहें तो सेंड में भी लगा सकते हैं कोको पीट में लगा सकते हैं तो यह वाला जो आप देख रहे हैं यह मेरा कोको पीट में लगा हुआ है फ्रेंड्स सारे कटिंग मैंने कोको पीट में लगाया है और जो ग्लास में मैंने दिखाया है वो हाप पार्ट मिट्टी और हाप पार्ट रेत में मिलाया है मैंने लगाया है और प्योर रेत में भी जिससे की इनकी cutting जो है बहुत अच्छे से success भी होती है और scent में भी result बहुत अच्छा मिलता है तो इनकी cutting भी आप अभी भी लगा सकते हैं December के मन्थ में भी आप लगा सकते हैं और बहुत सारे plant तयार कर सकते हैं तो बस friends आज का मेरा यही topic था कि किस तरह से हम डाइंथस प्लांट की care करें मिट्टी कैसे बनाएं कैसे जगह पर place करें insecticide कैसे अपलाई करें कौन कौन से fertilizer दें और cutting कैसे तयार करें तो आसा करती हूँ आज का वीडियो जरूर आप लोग को तो देखिए friends मेरे garden में इतने सारे colors के मैंने plant aid किये हैं dynthus के और इन सब को मैं जरूर सेफ करके next year के लिए जरूर बचाओंगी मैं तो आप भी अभी cutting लगाईए और अपने garden में ज़्यादा quantity में plant तयार कीजे और वैसे भी नरसरी में प्लांट के rate भी काफी महगे हो गए हैं तो अपने घर पर ही plant तयार करने की कोशिस किजे friends मेरी तो यही सला है और नरसरी से भी ला सकते हैं तो इस तरह से मेरे dynthus के plant बताईएगा जरूर मेरे plant आप लोग को कैसे लगे और मेरे plant फेल दी हैं कि नहीं तो इसी आसा के साथ friends नेक्स्ट वीडियो जरूर मैं और लाओंगी कल तो मेरा गेप हो गया था परसनल रिजन के वज़े से तो फिर मिलती हूँ friends नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ बाई बाई